नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आप देख रहे होंगे एक अपनी निर्मला सीतारमण जी खड़ी हुई हैं और एक तरफ हैं यूएस की ट्रेजरी सेक्रेटरी जेनेट येलेन। ये अभी एक बहुत ही रिसेंटली मीटिंग हुई है दोनों की और आगे जो इन्होंने जो इसमें डिस्कशन है वो तो काफ़ी लंबा चौड़ा है, आप पढ़ लेना, मैं आपको जो है आप दिखा देता हूँ। ये इसमें मैं आपको एक थोड़ा सा ब्रीफ में कर देता हूँ। तो इनका मतलब सीधा सीधा ये है कि आगे देखिए, लास्ट में देखिए, मैं आपको यहीं दिखा देता हूँ। हाँ, ये पैराग्राफ देखिए, India still does not have a regulatory framework for crypto currency. Sitharaman said last month that the Indian government will discuss crypto regulation during its G twenty presidency to establish a tech driven regulatory framework for digital assets. यानी कि अभी तक ये कोई ऐसा फ्रेमवर्क नहीं बना पाए थे और ना ही ऐसा कोई इन्होंने अभी तक कुछ तैयारी कर पाई थी। लेकिन अब हुआ क्या है कि जो G-20 की प्रेसिडेंसी है वो है अब एक तरह से इंडिया के पास, और अगली मीटिंग इनकी जो है अब होने वाली है बाली में, यानी कि इंडोनेशिया में। और डेट आप बहुत ध्यान रखिए, डेट है आपकी 15 और 16 नवंबर, यानी कि बहुत दूर नहीं है, बस एक दिन की बात है बीच में। तो आपकी ये मान लीजिए 15 और 16 नवंबर को G-20 की मीटिंग है और उसमें इंडिया की प्रेसिडेंसी रहेगी, यानी एक तरह से अध्यक्ष था। अब देखते हैं वहाँ पर क्या होता है। लेकिन मेन चीज़ ये है, अभी जो एक अनऑफिशियली भी आया है, पीछे से खबरें निकल रही हैं, वो ये हैं कि इस बार एक्सचेंजों के जो क्रियाकलाप हैं, यानी कि जो एक्सचेंज कर रहे हैं, उस पर भी पूरा फोकस है कि क्योंकि ये जो ज़्यादा फोकस है यूएस की जो ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं उनका, क्योंकि ये जो ftx है भाई ये वहीं से ज़्यादा बिलोंग करता है, तो इस वजह से इनका फोकस इस बार उस पर ज़्यादा है। और इसमें सीधा सा इनका हिसाब ये भी है कि जो भी अब इस तरह की गतिविधि करेगा और उसको पकड़ के पहले तो अंदर करो, दूसरा जो इन्वेस्टर का इन्वेस्ट किया हुआ पैसा है उसको रिटर्न करने की गारंटी इनको देनी पड़ेगी, तभी इनको अब लाइसेंस वगैरह दिए जाएंगे कि आपको जो है और वो गारंटी के तौर पर भी आपको कुछ रखना पड़ेगा सरकार के पास। क्यों? आप मुंह जबानी कोई गारंटी नहीं दे सकते, आपको कोई ना कोई असेट्स ऐसे रखने पड़ेंगे सरकार के पास जिससे कि आपको जो है बाद में अगर कोई ऐसी दिक्कत आती है तो आप सरकार जो है उसके बदले का इन्वेस्टर को पैसा दे सके। तो कुछ इस तरह के कानून अब बनने जा रहे हैं। अच्छी बात है, बनना चाहिए, क्योंकि रोज़ रोज़ का ये ड्रामा कम से कम ख़त्म तो होगा। तो कुल मिला के अच्छी बात है। कुल में आप आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, 15 और 16 तारीख को बाली में इंडोनेशिया, वहाँ पर ये मीटिंग होनी है G-20 की और अध्यक्षता होगी इंडिया के पास। तो देखते हैं अब वहाँ पर और क्या क्या कितना चलता है। चलते हैं अब नेक्स्ट न्यूज़। एक न्यूज़ और भी निकल के आ रही है, देखिए, crypto exchange Kraken freeze accounts of FTX Alameda Research and their executives. देखते हैं इनमें आगे क्या है। यहाँ पर देखिए इन्होंने एक थोड़ा सा ब्रीफ में दिया हुआ है।
Kraken has has spoken with law enforcement regarding a handful of accounts owned by the bankrupt FTX group, Alameda Research and their executive. Those accounts have been frozen to protect their creditors. यानी कि कुल मिला के सारी की सारी जो कहते हैं जितनी मुश्किल मुसीबतें हैं वो सब ftx पे धीरे धीरे आ रही हैं। खैर देखिए अब जो उन्होंने किया है वो उनको भुगतना पड़ेगा और उन्होंने कोई बहुत अच्छा काम तो किया नहीं, तो इस वजह से देखिए उनके से धीरे धीरे उनके लिए पास समस्याएं ऐसी आती रहेंगी। तो ftx के लिए कुल मिला के दिनों दिन मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। मार्केट अभी अपना जो है बीटीसी देखिए सोलह हज़ार पाँच सौ छियालीस डॉलर और मार्केट कैप अपना जो है पूरा 832 बिलियन का, यानी कि 900 बिलियन पर भी अभी नहीं पहुंच रहा है। इथीरियम बारह सौ उनतीस डॉलर पे चल रहा है और शिबा इनु देखिए five time zero nine one seven dollar चल रहा है, यानी कि अभी ये एक जीरो और ऐड कर चुका है। और सोलाना देखिए थर्टीन पॉइंट नाइन डॉलर का चल रहा है, जो थोड़ा सा नीचे आया है क्योंकि पंद्रह सोलह डॉलर में चलता था, तो वहाँ से अभी ये थोड़ा नीचे आ गया है क्योंकि भाई प्रॉब्लम ही ऐसी चल रही है। दूसरा ftx के साथ रोज़ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, तो इस वजह से देखिए सोलाना पर थोड़ा सा इम्पैक्ट है। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, जो मैंने आपको देखिए अपना शाम का जो साढ़े सात बजे का वीडियो था उसमें आपको तीन कॉइन सजेस्ट किए थे, dydx, panckswaype यानी cake और ट्रस्ट वॉलेट। देखिए ट्रस्ट वॉलेट को मैं आपको दिखाता हूँ। जब मैंने आपको सजेस्ट किया था उस टाइम इसका रेट लगभग जो 1.6 डॉलर के आसपास था और वहाँ से अभी देखिए लगभग ये ऊपर जाके 2.2 डॉलर पर पहुँच गया है और परसेंटेज में देखा जाए 24 आवर में लगभग 71% इसका प्राइस बढ़ चुका है। तो कुल मिला के ये क्यों हो रहा है? क्योंकि dydx, panckswaype और आपका ट्रस्ट वॉलेट ये क्या है, डिसेंट्रलाइज। तो लोग क्या है देखिए सेंट्रलाइज एक्सेस से परेशान है, तो इसकी वजह से अब ये लोग जो है शिफ्ट कर रहे हैं डिसेंट्रलाइज की तरफ के, तो इस वजह से इनमें देखिए ग्रोथ अच्छी खासी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ पैनकेक स्वाइप। पैनकेक स्वाइप में भी देखिए थोड़ी सी बढ़त है, यानी कि लगभग दो परसेंट के आसपास, लेकिन बढ़त है, ये भी डिसेंट्रलाइज की वजह से। अब दिखाता हूँ आपको dydx। ये देखिए dydx भी लगभग आपका देखिए इकतीस परसेंट इसका प्राइस बढ़ा हुआ है और 24 आवर, और अभी इसका प्राइस 2.4 परसेंट है। और देखिए मैं आपको एक चीज़ यहाँ और क्लियर करूँ, ये प्राइस जितने भी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज हैं, उनके टोकन्स हैं, उन सब के प्राइस अभी बढ़ेंगे। क्यों बढ़ेंगे? क्योंकि सेंट्रलाइज एक्सचेंजों से विड्रॉ करके लोग सब जो है डिसेंट्रलाइज में अपना शिफ्ट कर रहे हैं, इस वजह से इनका प्राइस देखिए अभी बढ़ेगा। तो आप भी थोड़ा सा सोचिए इसके बारे में, फिर जैसा भी आपको ठीक लगे वो कर सकते हैं, क्योंकि डिसीजन आपका होगा, पैसा आपका है, तो देखिए नफ़ा नुकसान भी आपको देखना पड़ेगा। मेरा काम था आपको बताना कि ये चल रहा है। तो आप अगर डिटेल में देखना चाहते हैं तो मेरा शाम वाला वीडियो आप देख सकते हैं कि मैंने ये तीनों ही कॉइन आपको सजेस्ट किए थे और तीनों ही एक अच्छी खासी प्रोग्रेस कर रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।